Hey everyone, आज मैं अपने चैनल जिसका नाम है Food of Beats पर बनाने वाली हूँ Instant Beetroot सूजी अप्पे की रेसिपी Beetroot एक ऐसा vegetable है जिसे हम खाने को natural pink color देने में different different recipes में use करते हैं जो खाने में tasty और healthy होने के साथ beautiful भी लगती है तो चलिए सूजी के अप्पे को थोड़ा healthy बनाते हैं और इसे एक pink twist देते हैं So let's see, हमें Instant Beetroot सूजी अप्पे बनाने के लिए कौन-कौन से ingredients चाहिए सूजी एक कप, दही हाफ कप, ग्रेटड बीट रूट एक medium size, चौपड अनियन एक medium size, ग्रीन चिली दो से तीन, curry leaves, 10 से 12, mustard seeds, half teaspoon, hing, one fourth teaspoon, refine oil, one and a half tablespoon, पानी, half cup, baking soda या खाने वाला soda, half teaspoon. तो सबसे पहले, इसका batter ready करने के लिए, हम एक कप सूजी में, half cup तही और half cup पानी आड़ करेंगे, और batter को अच्छे से mix कर, 20 से 30 मिनट के लिए, फूले के लिए side रख देंगे, अब हम एक pan गरम कर लेंगे, pan गरम होने पर, one and a half tablespoon, refine oil डालेंगे, फिर इसमें, half teaspoon mustard यानी सरसो के दाने, one fourth teaspoon हिंग, 10 से 12 chopped curry पत्ते, low to medium flame पर fry करेंगे, फिर दो chopped हरी मिर्च, एक chopped प्यास और grated beetroot डाल कर, एक से दो मिनट लो फ्लेम पर fry कर लेंगे, एक से दो मिनट के बान, आप देखेंगे कि oil अलग हो गया है, गैस बंद कर, इसे ठंडा होने के लिए side रग देंगे, अब हम batter चेक कर लेते हैं, अगर batter बहुत थिक लगे, तो 2 से 3 teaspoon पानी डाल लेंगे, बैटर की consistency पेस्ट की तरह होनी चाहिए, अब इसमें fried beetroot, नमक as per taste और last में, half teaspoon baking soda डाल कर अच्छे से mix कर लेंगे, अब हमें अपे maker को गरम कर लेना है, अपे maker को oil से grease कर लेंगे, flame को हमें low रखना है, फिर सारे molds में किनारे से 1-1 spoon भर कर batter डालेंगे, और low flame पर 4-5 minute के लिए धक कर कुक कर लेंगे, फिर धकन हटा कर इसे पलट कर 2-3 minute के लिए low flame पर दूसरी तरफ भी अच्छी तरह कुक कर लेंगे, और ये लीजे, बन गया instant beetroot सूजी अपपे, इसे आप green chutney या फिट tomato ketchup के साथ enjoy कर सकते हैं, अगर आपको मेरी ये recipe अच्छी लगी, तो मेरे चैनल food abbeats को like, share और subscribe करना ना भूले, thank you, take care,